kedarnath dham से ये लाइव तस्वीरें आप देख रहे हैं। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शिव भक्त के रूप में बाबा केदारनाथ की पूजा अर्चना करते हुए। तो देखिए जो मंत्रोच्चार हो रहा है, पूजा अर्चना हो रही है, ये सब सुन करके ही आपको एक बहुत ही सकारात्मक भावना आपके अंदर उत्पन्न होती है। कुमार कुंदन जानकारी पूरी कर रहे थे। कुमार कुंदन, हमें वो पल भी याद है, ये वही जगह है जहां पर गुफा में साधना में लीन 17 घंटे तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, एक अलग स्वरूप उस दौरान देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का देखने को मिला था। एक शिव भक्त के रूप में मौन व्रत उन्होंने रखा था 17 घंटे तक गुफा में एकांत साधना में लीन, वो सब तस्वीरें हमें याद है।
एक बात ये भी कही जाती है कि प्रधानमंत्री जब जब कोई बड़ा आयोजन या बड़ी घटना होने वाली होती है या बड़ा प्रोफेशनल मतलब एक तरह से कह सकते हैं असाइनमेंट होता है, तो उसके पहले प्रधानमंत्री किसी न किसी बड़े मंदिर में ज़रूर जाते हैं।
जी।
और ख़ास करके उस समय जिस समय आप 17 घंटे की बात कर रहे हैं, उस समय लोकसभा चुनाव था जहां तक मुझे याद है, और उस चुनाव में तरह तरह की बातें की जा रही थी कि क्या होगा भारतीय जनता पार्टी का, पार्टी दोबारा से सत्ता में आ पाएगी कि नहीं आ पाएगी, और कई तरह के उहापोह की भी स्थिति थी।
बिल्कुल।
तो कुछ लोग उस समय भी ये भी कहते हुए नजर आए थे कि प्रधानमंत्री अपने शांति के लिए इस जगह पे आए हैं और इतनी देर उन्होंने मेडिटेशन किया है। अभी भी अगर यहाँ आए हैं तो इसके बाद देखिए कि गुजरात का चुनाव है, आने वाले दिनों में हिमाचल का चुनाव है, बहुत महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल।
आगामी लोकसभा चुनाव जो 2024 में होने वाले हैं, उसके पहले इस तरह के चुनाव भी महत्वपूर्ण है।
जी।
तो बेशक प्रधानमंत्री देश की बात करते हो, देश की उन्नति की बात करते हो, लेकिन एक जो पॉजिटिविटी है वो कहीं कहीं जाने से अगर उनको मिलती है तो उसमें एक जगह kedarnath भी है, ये समझना पड़ेगा। अंजलि, हम और आप अपनी निजी जिंदगी में भी कई बार ऐसा महसूस करते हैं कि इससे जाने
और बिल्कुल कुमार, ये जो पॉजिटिविटी है, जो सकारात्मकता है, ये देश के लिए भी बहुत काम करती नजर आती है, क्योंकि हम जैसे जानते हैं भगवान शिव की भक्ति में प्रधानमंत्री अलग अलग वक्त में देखिए जो दर्शन करने के लिए पहुंचे, ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। इससे पहले प्रधानमंत्री बनने के बाद 6 बार प्रधानमंत्री पहुंच चुके और आज ये 7वां दौरा है। ज्योतिर्लिंग kedarnath, बाबा केदार के दर्शन करने के लिए पहुंचे हुए हैं। अच्छा कुमार, आपसे ये भी जानना चाहूंगा, क्योंकि जो आप बता रहे हैं बार बार और जानकारी दे रहे हैं, जिस तरह से हम जो यहां पर आपदा आई थी और उसके बाद पुनः निर्माण का कार्य चल रहा था, थोड़ा इसके बारे में भी जानकारी आपसे लेना चाहेंगे। आपने रोपवे का तो जिक्र किया, लेकिन जो मंदाकिनी आस्था पथ है, जो मंदाकिनी पुल है जो कि पूरी तरह से तहस नहस हो गया था, बाकायदा उसके निर्माण का कार्य है, या फिर सरस्वती आस्था पथ है, तो इसके बारे में आप थोड़ी जानकारी दीजिए।
के करुणा, मैं बताना चाहूंगा कि 2014 के बाद से ही यहाँ एक मास्टर प्लान बनाया गया और उस मास्टर प्लान में यह तय किया गया कि जो मंदिर का जो पूरा परिसर है इसको खाली किया जाए। और आप देखिए जो तस्वीर आपको दिख रही होगी, इस मंदिर में 2013 के पहले उसके पीछे पूरा चारों तरफ से एक तरह से कह सकते हैं धर्मशालाओं से पटा हुआ था, भारत सेवाश्रम का बहुत बड़ा यहाँ पे बहुत बड़ा धर्मशाला था, वो सबको तोड़ ताड़ दिया गया है और पूरे मंदिर परिसर को खाली किया गया है। ये यही नहीं, बद्रीनाथ में भी प्रधानमंत्री यही करने जा रहे हैं। जो वहां का भी मास्टर प्लान उन्होंने तय किया है उसके हिसाब से आसपास की सभी दुकानों को हटाया जा रहा है और पूरे परिसर को खाली किया जा रहा है। ये सोच है। मैं आपको एक ऐतिहासिक तथ्य देना चाहूंगा करुणा कि 1894 ईस्वी में अंग्रेज जो कमिश्नर मेरठ का हुआ करता हॉटसन, उसने जो है बद्रीनाथ का दौरा किया था और उस वक्त उसने ये बताया था कि एक समय आएगा जब यहाँ बहुत भीड़ होगी, हिंदू का ये बहुत आस्था का स्थल बनेगा। उस समय से लेकर अब तक किसी ने सोचा ही नहीं कि उसके मास्टर प्लान बनाया जाए, वहां पे फुटफॉल ज्यादा होगा तो क्या व्यवस्था की जाए। 138 साल बाद कोई शख्स हुआ है देश में ऐसा जो मास्टर प्लान और इन तमाम तरह की चीजों के बारे में सोच रहा है।
जी।
यही बात kedarnath की है, चाहे आस्था पथ की बात हो या फिर रिवर फ्रंट की बात हो, मंदाकिनी के रिवर फ्रंट की बात हो या फिर नए केदारपुरम की बात हो या फिर
और कुमार, अगर आप देखेंगे तो प्रधानमंत्री का वहां पर जाना लोगों के लिए एक उत्साहवर्धक तो होता ही है, लेकिन लोगों की आस्था भी और ज्यादा जगती है। जैसा कि हमने काशी विश्वनाथ कॉरिडोर में देखा या फिर महाकाल कॉरिडोर के समक्ष देखा, तो ज्योतिर्लिंगों को जिस तरह का उसका उद्धार करने की योजना सरकार बना रही है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब भी अपने संबोधन में बोलते हैं तो ये इस बात का जिक्र जरूर करते हैं कि ये आस्था है और जो लाखों करोड़ों लोगों की आस्था का सैलाब है वो एक तरह से जोड़ता है प्रधानमंत्री के साथ।
निश्चित रूप से। और आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री ने डोमेस्टिक रिलीजियस टूरिज्म की बात की थी, मतलब स्थानीय स्तर पर जो हमारे मंदिर हैं या फिर जो दूसरे धार्मिक स्थल हैं उनको कैसे जोड़ा जाए। और बाकायदा मुझे याद है रेल मंत्रालय ने कई तरह के सर्किट बनाए, बुद्धा सर्किट बनाया, फिर इसके अलावा रामायण सर्किट बनाया। ये सब सर्किट ऐसे थे जिसमें कि ट्रेन चला चला के लोगों को वहाँ पर पहुँचाया गया और यह दिखाया गया कि हमारी सांस्कृतिक धरोहरें क्या हैं।